जी नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने चैनल ZPS math class में। और आज भी एक बेहतरीन सेशन होने वाला है। आज Day 2 है। Day 1 मैंने कराया था फाइंड स्क्वायर, एक झटके में कैसे हम सॉल्व करते हैं और कैसे फाइंड आउट करते हैं स्क्वायर निकालना, वो बिल्कुल एक झटके में सीखेंगे। और आज भी एक बेहतरीन सेशन होने वाला है। तो उसी क्लास को कल से, कल मैंने जहाँ पर छोड़ा था उसी क्लास को फिर से आज कंटिन्यू कर रहे हैं। और जितने लोग जुड़े हैं आपसे नम्र निवेदन है कि इसको लाइक करेंगे, ठीक है। और जितने आपके दोस्त हैं, रिलेशन है, जितने भी जहाँ तक आपकी पहुँच है वहाँ तक इसको शेयर कर दीजिए, ठीक है। और चलिए, जितने भी आपके SSC exam होते हैं उन सब के लिए फ़ायदेमंद है। बिल्कुल बेसिक से मैं पढ़ा रहा हूँ। बेसिक मतलब बिल्कुल नीचे से, वहाँ से जहाँ से आपको बिल्कुल तकलीफ होती है वहाँ से, मतलब फर्श से लेकर अर्श तक हम पहुँचा देंगे। जीरो से बिल्कुल हीरो तक आप बन जाइएगा। तो यकीन मानिए, आप इसको लाइक कर दीजिएगा, शेयर जरूर करिएगा। तो आगे चलते हैं और देखिए यहाँ पर मैंने बताया है कि एक झटके में कैसे सीखेंगे, है ना। वर्ग निकालना सीखे एक झटके में, ठीक है। तो कंटिन्यू करते हैं, बस देखते चलिए और सीखते चलिए, ठीक ना। देखिए आगे चलिए, देखिए यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ पर देखेंगे, है ना। और यहाँ पर बोला है कि जब संख्या किसके नज़दीक हो, तो कहिएगा कि जब संख्या यहाँ पर नज़दीक हो किसके, डेढ़ सौ के। मैंने कल बताया था कि सौ के आसपास संख्या निकालना, वर्ग निकालना मैंने बताया था सौ के आसपास, सौ के आसपास मैंने बताया था। आज मैं बता रहा हूँ संख्या जब किसने किसके नज़दीक हो, तो कहिएगा कि जब संख्या डेढ़ सौ के पास हो, ठीक है। <clears throat> तो देखिए जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं वन फोर्टी सेवन, समझिएगा वन फोर्टी सेवन। आप सोच रहे होंगे कि तीन अंक वाला निकालना सीखे, देखिए तीन अंक आ गया ना। देखिए कैसे निकालेंगे, एक झटके में सीखेंगे। वन फोर सेवन का होल स्क्वायर निकालना है, समझिएगा बात, इसमें ध्यान से समझते चलिएगा, है ना। बिल्कुल आप यकीन मानिए, आप एक बार सीख गए हैं तो ज़िंदगी भर याद रहेगा, ज़िंदगी भर। एक बार कंसेप्ट और ट्रिक सीख लीजिए। देखिए ट्रिक क्या है इसको निकालने का, कि वन फोर सेवन का होल स्क्वायर निकालने के लिए देखेंगे कि वन फोर्टी सेवन वन फिफ्टी से तीन कम है, मतलब डेढ़ सौ से तीन कम है। वन फिफ्टी से एक सौ पचास से कितना कम है, तीन कम है। तो इसमें से तीन घटा देंगे, तीन क्या कर देंगे, घटा देंगे, तो कितना होगा, वन फोर्टी फोर होगा। कितना होगा बाबू, वन फोर्टी फोर। अब एक काम और इसमें करेंगे, चूंकि ये संख्या डेढ़ सौ के नज़दीक में था, ये संख्या डेढ़ सौ के नज़दीक में था, इसलिए हम डेढ़ से मतलब वन हाफ से मल्टीप्लाई करेंगे। वन हाफ का मतलब थ्री बाई टू होता है, और उसके बाद क्या घटाए थे तो कहिएगा कि तीन घटाए थे, तीन का स्क्वायर जीरो नौ। कल मैंने बताया था ना डबल डिजिट में रखना है। अब एक ही काम करना है, दो से कैंसिल होगा तो सेवेंटी टू हो जाएगा, यानी बहत्तर हो जाएगा। और इसी बहत्तर में तीन से गुणा कर देंगे यहाँ पर तो सात त्रिका इक्कीस हो गया और तीन दूना छः हो गया, बगल में जीरो नौ है तो जीरो नौ, ये रहा आपका आंसर। देखिए कितना शानदार ट्रिक है और कितना शानदार कंसेप्ट है, ठीक है। यहाँ देखिए <clears throat> फिर से देखिए एक और संख्या हम लेते हैं वन फिफ्टी सेवन अब ले लेते हैं। देखिए आसान है और बहुत आसान है। देखिए ये जो है ये डेढ़ सौ से यानी वन फिफ्टी से एक सौ पचास से कितना अधिक है तो कहिएगा सेवन अधिक है, सात अधिक है, तो इसमें सात जोड़ देंगे। सात जोड़ेंगे तो कितना होगा एक सौ चौंसठ हो जाएगा। कितना हो जाएगा बाबू एक सौ चौंसठ होगा, ठीक है। इसमें वन हाफ से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई करेंगे। थ्री बाई टू से क्यों मल्टीप्लाई कर रहे हैं, क्योंकि ये वन फिफ्टी के पास है इसलिए वन हाफ से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। अब देखिए आगे क्या जोड़े हुए हैं तो कहिएगा सात जोड़े हुए हैं तो सेवन का स्क्वायर कर देंगे तो फोर्टी नाइन। अब ये दो से कैंसिल करेंगे तो एटी टू आएगा। कितना आएगा तो कहेगा एटी टू। इसी एटी टू से ये थ्री में मल्टीप्लाई कर देंगे तो थ्री टू जा सिक्स और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और बगल में फोर्टी नाइन है तो फोर्टी नाइन। आप समझ सकते हैं तो कि देखिए कितना जल्दी एक झटके में आंसर हो गया। समझ पा रहे हैं? उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। और भी एग्जाम्पल लेकर आपको सिखा देते हैं, बस देखते चलिए और सीखते चलिए, आपको थोड़ा सा भी असुविधा नहीं होगा, बस देखते चलिए। आगे देखिए, आगे है कि एक संख्या ले लेते हैं एक सौ चौवन। कितना ले लेते हैं बाबू एक सौ चौवन। ये देखिए इसको भी वैसे ही निकालेंगे। कितना अधिक है एक सौ पचास से तो कहिएगा चार अधिक है तो चार इसमें ऐड कर देंगे। चार को ऐड करेंगे तो कितना मिलेगा वन फिफ्टी एट मिलेगा, वन फिफ्टी एट। चूंकि संख्या 150 के पास है तो इसलिए थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई करेंगे, अभी बताए थे। और क्या जोड़े हुए हैं तो कहिएगा चार ऐड हुआ है तो चार का स्क्वायर सोलह हो जाता है। दो से कैंसिल करेंगे यहाँ पर तो दो सत्ते चौदह, दो नौ अठारह, वन सेवेंटी नाइन हो गया। और इसी सेवेंटी नाइन से इस थ्री में मल्टीप्लाई कर देंगे तो नाइन सेवन जा नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन और सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और टू ट्वेंटी थ्री और बगल में यहाँ पर सिक्सटीन है तो सिक्सटीन लिख देंगे। देखिए ये रहा आपका सवाल का आंसर, ये रहा आपका सवाल का आंसर। देख रहे हैं कितना शानदार शानदार ट्रिक है। और देखिए जैसे एक ले लेते हैं एक सौ बयालीस, वन फोर्टी टू, इसका स्क्वायर। ये भी देखिए संख्या वन एक सौ पचास के पास है, एक सौ पचास से कितना कम है तो कहेंगे कि आठ कम है तो आठ को इसमें से माइनस कर देंगे। सब में एक ही कंसेप्ट है, देखते चलिए और सीखते चलिए। तो घटाएंगे तो कितना मिलेगा one three four, one three four. अब एक बात बताइए, थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई करेंगे, बिल्कुल करेंगे।
उसके बाद क्या माइनस किए थे, तो बोलिएगा आठ को माइनस किए थे, तो आठ का एक्स वाई चौंसठ हो जाएगा, सिक्सटी फोर। टू से कैंसिल करेंगे, टू सिक्स जा ट्वेल्व और टू सेवन जा फोर्टीन, थर्टी सेवन हो गया, थर्टी सेवन हो, सॉरी सिक्सटी सेवन हो गया, सिक्सटी सेवन से थ्री में मल्टीप्लाई कर देंगे, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और सिक्स थ्री जा एटीन, एटीन और टू को कैरी, कैरी जोड़ेंगे तो कितना हो गया ट्वेंटी, और बगल में सिक्सटी फोर है तो सिक्सटी फोर। देखिए इजीली हो गया आंसर। बहुत ही शानदार शानदार ट्रिक है, देखते चलिए और सीखते चलिए, बहुत ही शानदार और लाजवाब लाजवाब आपका ट्रिक है। देखिए एक और देखिए, जैसे हम कोई संख्या ले लेते हैं, जैसे एक सौ वन थ्री नाइन ले लेते हैं। देखिए वन थ्री नाइन, इसका एक्स वाई निकालना है, ये कितना कम है तो कहिएगा ग्यारह कम है। एक सौ पचास से कितना कम है, ग्यारह कम है, तो ग्यारह घटा देंगे तो कितना होगा, तो कहिएगा कि वन ट्वेंटी एट हो जाएगा। इसमें मल्टीप्लाई करेंगे थ्री बाई टू से और ग्यारह घटाए हैं ना, तो ग्यारह का एक्स वाई एक सौ इक्कीस। अब देखिए दो से कैंसिल करेंगे तो चौंसठ हो जाएगा, सिक्सटी फोर, और इसी चौंसठ से इस तीन में गुणा कर देंगे तो छः दूना कितना हो जाएगा, चार तीन बारह, फोर थ्री जा ट्वेल्व और सिक्स थ्री जा एटीन और वन कैरी नाइनटीन। लेकिन यहाँ पर टू ही डिजिट रखना है, डबल डिजिट रखना है, मैंने बताया था कल। इस वन को कैरी के रूप में इसमें दे देंगे तो वन नाइन्टी थ्री हो गया और बगल में ट्वेंटी वन है तो ट्वेंटी वन हो गया, यही आंसर हो गया, ये आंसर हो गया। समझ रहे बात? शानदार शानदार ट्रिक है और बहुत लाजवाब लाजवाब। आगे देखिए, आगे देखिए और सीखते चलिए और समझते चलिए, है ना। कुछ और एग्जाम्पल आपको करा देते हैं हम, ठीक ना, कुछ और एग्जाम्पल हम करा देते हैं, समझिएगा। देखिए कुछ और एग्जाम्पल क्या है कि जैसे मान लीजिए हम ले लेते हैं, आ, ले लेते हैं यहाँ पर one five nine, one five nine, इसका एक्स वाई निकलना है। एक सौ पचास से कितना अधिक है तो कहिएगा नौ अधिक है, तो नौ को इसमें ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा वन सिक्स एट। इसमें थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई करेंगे, बिल्कुल करेंगे, और नौ अधिक था ना, नौ जोड़े हैं ना, नौ ऐड किए हैं नाइन को, तो नाइन का एक्स वाई एट्टी वन। टू से कैरी करेंगे, टू, टू से कैंसिल करेंगे तो एटी फोर मिलेगा। अब इसी एटी फोर से थ्री में मल्टीप्लाई कर देना है, फोर थ्री जा ट्वेल्व वन कैरी, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और वन ट्वेंटी फाइव, और बगल में ट्वेंटी वन एटी वन है तो एटी वन रहेगा। बिल्कुल सही जवाब है पच्चीस हज़ार दो सौ इक्यासी। और देखिए और ले लेते हैं, जैसे वन सिक्सटी थ्री ले लेते हैं, ये देखिए, देखते चलिए और सीखते चलिए, यकीन मानिए आप बिल्कुल मतलब एक झटके में सीख जाइएगा। आगे देखिए, ये संख्या जो है तेरह अधिक है, एक सौ पचास से कितना अधिक है, तेरह, थर्टीन, थर्टीन को ऐड कर देंगे तो वन सेवेंटी सिक्स मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा। इसमें थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई कर देंगे और थर्टीन एंड थर्टीन का एक्सवायर कर देंगे तो one sixty nine, one sixty nine, ठीक है। टू से कैंसिल करेंगे तो टू एट जा सिक्सटीन और टू एट जा सिक्सटीन, एटी एट, इसी एटी एट से थ्री में मल्टीप्लाई कर देंगे, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और टू कैरी ट्वेंटी सिक्स, और बगल में एक को इसमें कैरी देंगे, देंगे ना, मैंने बताया था ना डबल डिजिट रखना है, यहाँ ट्रिपल डिजिट आ गया तो वन को कैरी के रूप में दे देंगे तो वन सिक्सटी फाइव हो गया, वन सिक्सटी फाइव हो गया और बगल में सिक्सटी नाइन रहेगा डबल डिजिट। ये रहा आपका आंसर। देख रहे हैं, बहुत ही शानदार शानदार ट्रिक है। तो उम्मीद करते होंगे कि आप बहुत अच्छे से इसको सीख गए होंगे, ठीक है। आगे चलते हैं, तो आगे चलिएगा, है ना, तो जब संख्या दो सौ के पास हो, अब क्या सीखेंगे, जब संख्या दो सौ के पास हो, जब संख्या दो सौ के पास हो, जैसे हम ले लेते हैं दो सौ आठ ले लेते हैं, टू हंड्रेड एट, इसका एक्स वायर निकालना है, बेहद आसान है। मैंने क्या बताया था, जितना ही अधिक संख्या लीजिएगा उसका एक्स वायर निकालना बेहद आसान है। देखिए ये संख्या 200 से कितना अधिक है, तो कहेगा आठ अधिक है, तो इसमें आठ ऐड कर देंगे, वही कंसेप्ट, वही तरीका, वही मेथड। देखिए दो सौ सोलह हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। चूंकि अब ये संख्या 200 के पास है, किसके पास है, 200 से, इसलिए इसमें 2 से मल्टीप्लाई करेंगे। पिछला कंसेप्ट मैंने क्या सीखा था, 150 से नजदीक था डेढ़ सौ के, तो हम डेढ़ से मल्टीप्लाई करें, डेढ़ का मतलब वन हाफ। ये संख्या 200 के पास है इसलिए हम 2 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, और 8 का एक्सर क्या हो जाता है, चौंसठ हो जाता है, बिल्कुल सही। अब करना कुछ नहीं, इस इन दोनों को गुणा कर देना है, तो फोर थर्टी टू और बगल में क्या है सिक्सटी फोर। देख लिए, शानदार कंसेप्ट है और शानदार ट्रिक है। देखिए है ना शानदार ट्रिक। देखिए और देखिए, जैसे एक संख्या ले लेते हैं दो सौ, हम ले लेते हैं तीन। देखिए सीखते चलिए और समझते चलिए। दो सौ से कितना अधिक है, तीन अधिक है, थ्री अधिक है ना, तो थ्री को ऐड कर देंगे तो दो टू हंड्रेड सिक्स आ जाएगा, ठीक है। संख्या दो सौ के पास है इसलिए दो से मल्टीप्लाई और तीन का एक्स वायर होता है जीरो नौ, डबल डिजिट रखना है। दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो चार सौ बारह आ जाएगा और बगल में जीरो नौ है तो जीरो नौ, बिल्कुल सही। ये रहा आंसर। देख रहे हैं शानदार शानदार ट्रिक। और देखिए और देखिए और देखिए, देखते चलिए और सीखते चलिए, कंसेप्ट सीखते चलिए। लो देखिए, और जैसे ले लेते हैं एक संख्या, जैसे अब ले लेते हैं कि एक सौ छियानवे ले लेते हैं, ये भी संख्या दो सौ के पास है, किसके पास है, दो सौ के पास है, दो सौ के नज़दीक है ना, कितना दो सौ से कम है तो कहिएगा चार कम है, तो चार को माइनस कर देंगे, चार को माइनस करेंगे तो एक सौ बानवे मिलेगा, ठीक है। संख्या दो सौ के पास है तो दो से मल्टीप्लाई करेंगे और चार घटाए हैं ना तो फोर का एक्स क्या हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा। फोर का क्या क्या हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा, फोर का एक्स ठीक है। यहाँ देखिए, यहाँ दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, नाइनटीन टू जा थर्टी एट और टू टू जा फोर, और बगल में यहाँ पर सिक्सटीन था तो यहाँ सिक्सटीन मैंने लिख दिया। ये रहा आपका आंसर। देख रहे हैं, शानदार शानदार ट्रिक है। और देखिए, देख लीजिए और सीख लीजिए अच्छे तरीके से। आगे देखिए, जैसे एक सौ हम ले लेते हैं, अब पचासी, वन एटी फाइव ले लेते हैं, ठीक है। देखिए इसका एक्स वाई कैसे निकालेंगे। ये संख्या पंद्रह कम है, दो सौ से कितना कम है बाबू, पंद्रह कम है, तो पंद्रह को माइनस कर देंगे तो वन सेवेंटी मिलेगा। संख्या दो सौ के पास है इसलिए दो से मल्टीप्लाई, और पंद्रह का एक्स वायर होता है दो सौ पच्चीस। कम से कम आपको एक से लेकर पचास तक का एक्स वायर याद होना चाहिए। दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन सौ चालीस मिलेगा, और बगल में दो कैरी इसको दे देंगे, इसको कैरी, तो तीन सौ बयालीस हो गया, और पच्चीस को पच्चीस लिखेंगे, डबल डिजिट रखना है, ट्रिपल डिजिट को कैरी के रूप में दे देना है। ये रहा आंसर, है ना शानदार ट्रिक, बहुत ही शानदार ट्रिक है, बस देखते चलिए और सीखते चलिए, शानदार शानदार ट्रिक है। आगे देखिए, और देखिए और एग्जाम्पल आपको दिखा देते हैं एक दो, जैसे एक सौ इक्यानवे, ये संख्या दो सौ से कितना कम है, तो कहिएगा नौ कम है, तो नौ माइनस कर देंगे तो वन एट टू मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा। संख्या दो सौ के पास इस दो से मल्टीप्लाई, नौ घटाए थे, नौ का एक्स वायर इक्यासी, दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा तीन सौ चौंसठ, और बगल में इक्यासी है तो इक्यासी, बहुत बढ़िया। देख रहे हैं, तो उम्मीद करते होंगे कि आप बहुत अच्छे से इसको सीख गए होंगे। अगर रियल में आपको पसंद आ गया होगा तो आपसे नम्र निवेदन है कि इसको आप क्या कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, है ना, लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इस क्लास को फिर से आगे कंटिन्यू करेंगे, तब तक आप बने रहिएगा, है ना। देख, देखना मत भूलिएगा, प्रत्येक दिन जुड़िए और आप लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अपना ख्याल रखिएगा, रहने देते हैं आज क्लास, फिर से मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।